सभी स्टूडेंट्स और अभिभावक को नमस्कार। तो आज इस वीडियो में हम बात करने वाले केंद्रीय विद्यालय के कक्षा वन का जो एडमिशन प्रोसेस 2024-25 सेशन का अभी स्टार्ट होने वाला है, वो कब से स्टार्ट हो रहा है, उसकी क्या क्या डेट्स हैं और क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहेगी, उन सभी के बारे में डिटेल में बात करने वाले हैं। तो सबसे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको अपडेट मिलते रहे। अभी बहुत सारे अभिभावकों के ये कमेंट आ रहे थे कि जो केंद्रीय विद्यालय के कक्षा वन के एडमिशन है वो क्या एक अप्रैल से शुरू हो रहे हैं। जैसा कि आप विजिट करके देखेंगे केंद्रीय विद्यालय की कक्षा वन की जो वेबसाइट है उस पर, तो वहाँ पे आपको कुछ इसी टाइप का ही दिखेगा। जैसा मैंने आपको यहाँ पे देखिए मैं खोल रखा है, इस पर यहाँ पे आप देख सकते हैं यह पोर्टल विशेष रूप से शैक्षणिक सत्र 2024-25 में भारत में केंद्रीय विद्यालय में कक्षा वन में प्रवेश के लिए है। ठीक है, इसी के नीचे आपको लिख रखा है शैक्षणिक सत्र 2024-25 में कक्षा वन में प्रवेश के लिए पंजीकरण एवं ऑनलाइन आवेदन एक अप्रैल 2024 को 11 बजे से शुरू होगा। ठीक है, तो क्या ये चीज़ अभी जो वेबसाइट पे जो अपलोड कर रखी है, इसमें एक ऊपर भी यहाँ पे एक जो रेड में आप देख सकते हैं, this is a testing portal, registration in this portal is not valid. ये जो नीचे टाइमलाइन और ये दे रखा है, इसमें इसका कोई मतलब नहीं है। ये जो पोर्टल बना रखा है ये अभी अंडर ट्रायल है। ठीक है, टेस्टिंग पर्पज के लिए उन्होंने बनाया है, इस पर अभी रजिस्ट्रेशन नहीं करना है। इसमें आपने कुछ दिन पहले यदि विजिट किया हो इस वेबसाइट पे तो वहाँ पे आपको आठ मार्च लास्ट डेट दिखा रहा था। ठीक है, इसी टाइप से इसमें बहुत सारी डेट्स चेंज हुई है, लेकिन केंद्रीय विद्यालय ने अभी कोई ऑफिशियली नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है एडमिशन को लेकर। 2024-25 सेशन के कक्षा वन के एडमिशन को लेकर अभी तक कोई भी नोटिफिकेशन जारी नहीं किया है। जैसे ही कोई भी नोटिफिकेशन जारी करेंगे तो आपको इस चैनल के माध्यम से हम बता देंगे। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि यदि आपको ऑनलाइन फॉर्म फिल करना है तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, क्या-क्या रिक्वायरमेंट रहने वाली है, उन सभी के बारे में मैं आपको इसमें भी कवर कर देता हूँ। मैंने पहले भी कवर किया था, क्योंकि कुछ डॉक्यूमेंट्स ऐसे हैं जिनको बनने में आपको टाइम लग जाएगा, तो आप पहले ही उनको तैयार रखिए आप बना के। ठीक है, तो उसका मैं बता देता हूँ अभी। अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शंस हैं जिनको आपको जो भी ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होगा तो आपको ये इंस्ट्रक्शंस का ध्यान रखना पड़ेगा। ठीक है, ये देखिए यहाँ पे जनरल इंस्ट्रक्शन है। These instructions pertain to online admission for Standard 1 in Kendriya Vidyalaya for the academic session 2024-25. This reminder for instructions एक विद्यालय means Kendriya Vidyalaya. Please familiarize yourself with Kendriya Vidyalaya Sangathan admission rule regulation and guidelines available this link. ठीक है, ये जो यहाँ पे अब आपको जो इंस्ट्रक्शंस दे रखी है उनको आपको अच्छे से गो थ्रू होना है, इन इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है ताकि आपको जैसे ही ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट होंगे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। ठीक है, अभी ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए हैं। देखिए यहाँ पे You are strongly advise not to submit multiple applications, कि आपने एक ही केंद्रीय विद्यालय में एक बच्चे की दो तीन एप्लीकेशन यदि आप अप्लाई कर देंगे तो फॉर्म रिजेक्ट भी हो सकता है। लेकिन इसमें इन्होंने कह रखा है कि जो लास्ट फॉर्म सबमिट होगा वही आपका कंसिडर किया जाएगा, ठीक है। इसके बाद एक वैलिड मोबाइल नंबर होना चाहिए, वैलिड मोबाइल नंबर जिसमें कि आपको जो भी एडमिशन को लेके कोई भी कम्युनिकेशन होगा, कोई भी इन्फॉर्मेशन है वो उसमें आपको दे दी जाएगी। ए वैलिड ईमेल एड्रेस, एक ईमेल आईडी भी आपके पास होनी चाहिए। A digital photograph, scan photograph of the child seeking admission, JPG file at the size of 256 KB। आपको एक बच्चे का पासपोर्ट साइज फोटो है या फिर नॉर्मल फोटो आप अपने मोबाइल से निकाल के भी उसको 256 KB में कन्वर्ट करके वो आपको अपलोड करने की जरूरत पड़ेगी। Scan copy of child birth certificate, birth certificate आपकी जो भी म्यूनसिपलिटी है या फिर हॉस्पिटल से इशू है वो आपकी बर्थ सर्टिफिकेट चलेगी, और कहीं से इशू कोई भी बर्थ प्रूफ आपका नहीं चलेगा, बर्थ सर्टिफिकेट ही चाहिएगी। यदि नहीं है तो बच्चे की आप बनवा लीजिए। Detail of government certificate in case you are applying under economy weaker section. यदि आप ई डब्ल्यू एस के थ्रू आप अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको ई डब्ल्यू एस का प्रूफ भी आपको होना चाहिए, कोई गवर्नमेंट सर्टिफिकेट होना चाहिए उसके लिए, ठीक है। इसके बाद transfer detail of parents, grandparents, service credential will use in this application. यहाँ पे इन्होंने जो भी सर्विंग पर्सनल है उनकी भी डिटेल्स चाहिएगी, उनकी सर्टिफिकेट चाहिएगी, उनकी ट्रांसफ़र डिटेल चाहिएगी, तो वो भी आपको एडमिशन के लिए आप जब ऑनलाइन अप्लाई करेंगे उस टाइम चाहिएंगे, तो आप वो भी आपको रेडी रखने हैं, ठीक है। और कुछ आपको जो दो तीन चीज़ और बता देता हूँ, जैसे कि कास्ट सर्टिफिकेट। यदि कुछ जो पर्टिकुलर कास्ट से अप्लाई करना चाहेंगे जैसे S C, S T, O B C, तो उसको उस सर्टिफिकेट की भी ज़रूरत पड़ेगी, उसकी डिटेल्स आपको डालनी पड़ेंगी। इसके बाद है एक सिंगल गर्ल चाइल्ड, मतलब एक आपने यदि जो भी सिंगल गर्ल चाइल्ड कोटा के थ्रू अप्लाई करना चाहते हैं तो उनको उसका भी एक सर्टिफिकेट देना होगा, सिंगल गर्ल चाइल्ड का भी। तो इसी तरह से उनको ये जो डॉक्यूमेंट्स है ये रेडी रखने पड़ेंगे, क्योंकि अभी आपको पता है कि ऑनलाइन जो फॉर्म है वो कभी भी स्टार्ट हो जाएंगे। और जो ये डेट है जो मैंने आपको ऊपर जो हमने डिस्कस किया था, ठीक है, वो नहीं है, उसमें अभी भी कुछ चेंज हो सकता है, क्योंकि केंद्रीय विद्यालय की तरफ से अभी ये जो पोर्टल है ये अभी भी अंडर टेस्टिंग है, कोई भी डेट अनाउंस नहीं की है, कोई भी नोटिफिकेशन आउट नहीं किया। धन्यवाद।